आज चलिए बनाते हैं एक मैंगो डेजर्ट जो की बहुत ही कम इंग्रेडियन से बहुत ही जल्दी बिनके तयार हो जाता है और इसको कोई भी बना सकता है बहुत ही टेस्टी भी बनता है यह तो चलिए शुरू करते हैं फिर बनाना इसको नमस्ते दोस्तों वेलकम टू मैं सामन्स दवाफरत वीडियो देख लीजेगा अगर पसंद आई तो मेरी चानल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना मत फिलिएगा प्लीज तो इसके लिए पहले मैंने यहां पे एक चोथा एकाप कस्टड पाउडर लिया है और इसमें हम डालेंगे 100 ml मिल्क यह मैंने पह किली मैंगो जिसका पॉल्फ इसे निकालके रहाए चिल्कल का निकालक देख सकते हैं इसको डालते है में ब्लेंडर में डाल दीजिये और उसमें हम डालेंगे 100 ml मिल्क और अजबिगर उहां डालिटे हैं जालेघे में इसमें पानी मिलाने के जरवत बिलकुल भी नहीं है यह जए देखें ब्लेंड हो गया अब इसमें डालेंगे यह जो ब्लेंड किया हैं इसको डालने के बा। मेडियम हीट के उपर मेडियम फ्लेम के उपर हमको इसको बराबर चलाते हुए तीम से चार मिनित कुप करना है छोड़ना नहीं है मिल्कुल भी वनना ये बटम पर चिपक सकता है तो इसको बराबर चलाते हुए तब तक हमको कुप करना है जब तक यह से बबल आना सुरू न प्रेट करना है और अच्छे से फेट के फिर स्में मिलाना है और मिलाने के बाद बराबर चलाते हुए इसको लो फ्लेम के उपर कुक करना है अगर नहीं चलाएंगे तो लंप पड़ जाएगा और यह नीचे भी चिपक सकता है तो यह साथ से यह तनी में अच्छ से थीक बने चुका है इसको बने लेए हम अभी डेजट बॉल लेदे आप को सर्फ निकाल सकते हैं यहां पर मैंने दो बॉल लिया है तो दोनों में equal quantity में हम डिवाइड कर लेंगे और इसका उपर के इससा थोड़ा सा स्मूध कर लेंगे स्पैचुला के मदद से थोड़ा सा टैप कर दीजिएगा बॉल को तो स्मूध हो जाएगा उपर कैसा स्पैचुला के मदद से स्मूध कर लेंगे अभी इसको ठंडा होने के बाद फ्रीज में रखेंगे आदा गंटा आदा गंटा के बाद यह जब पूरी तरह से ठंडा हो जाए इसको गानिस करेंगे तोड़ा सा चॉप्ट मैंगो ऐलमेंट स्लाइस और चेरी के साथ अगर आप चाहें तो वालनॉट भी डा और राइट साइड में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दीजिएगा अगले नए रेसिपी के नोडिफिकेशन के लिए सो थैंक यू आल पर वाचिंग सी यू नेक्स ताइम तिल देन टेक क्या बाबाई